वेल्कम स्टुडेंट आज कीस वीडियो में हम कारबन इंटस कंपां यू की लिक्चर नूंबर फोर की बात करेंगे अभी पिछले वीडियो में हमने कारबन के बारे में ऊस छेप्टर रसारे वह सारी जानकारी देखी थी और सीकhी थी अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो फिछली वीडियो को आप जा के प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं भी हम सब hydrocarbon कहलेगा जैसे आप बात कर और यह च 4 कि Corp के अंदर carbon बी है क्या कालएगा hydrocarbon क्राइगा है क्या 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 की धिक आदना है की compoundhoe any compound जिसके अंदर carbon present होता है और hydrogen प्रजेंट होता है वह कलाता है हमारा hydrocarbon क्या कर आता है हाइड्रोकारबन आप समझ चुके होंगे चलिए के तरफ बढ़ते हैं और समझते हैं क्या होता है क्या क्या होता है कि नाम से स्रींखला बनना यानी कि कड़ी बनने का मतलब क्या हुआ यानि कि एक carbon के पास दुसरा carbon इसके पां दूसरा carbon यानि कि लगतार carbon-carbon-carbon जुड़ते जाते हैं उसे को हम सरिंखला करते हैं फिर catination करते हैं यह carbon के property होती है carbon एक तरह का ऐसा element है जो अपने ही carbon atom के साथ जुड़ने की ability रखता है यानि कि एक कार्वन जब दूसरे कार्वन के साथ जुड़े और दूसरा कार्वन के सी और कार्वन से लगतार जुड़ते चले जाएं तो इस गुड़ को हम क्या कहते हैं करते हैं क्या करते हैं क्या करते हैं क्या करते हैं यानिकि जब भी कोई भी एलिमेंट अपने ही टायब के एलिमेंट के साथ जुड़ने लगता है उस गुड़ को हम कहते हैं इसा सरफ कारबन के साथ ही नहीं है बहुत से मुखह में बचाती है तो जोन का फार्मूला होता है यह बनता कैसे एक अक्सिजन आटम के साथ कुछ इस तरीके से जुड़े होते हैं तो इसके अंदर भी तो कुछ न कुछ कार्वन के अंदर भी होता है अगर कैटिनेशन का डिफिनेशन आप लिखिएगा तो आप बना के खुद से लिख सकते हैं यानिकि जब कार्वन परमाड़ अपने कार्वन परमाड़ के साथ एक स्रिंखला बनाने लगता है लगतार जुड़ने लगता है उसे हम कैटिनेशन करते हैं बात वही हुआ अभी हम समझते हैं सेटुरेटेड कार्वन क्या होते हैं और अंसेटु स्रिफ सिंगल बाण्ड हुग स्कुरियंटेटट कंम्पाउंड कहाते हैं्-3 इंड्यूर्ट कंपाउंड अभी सेटोरीटोट असॆ या ह PCs बाट करेंगे टो तो औस इसके पीच कारबन कारबन के बीच करबन के बीच ट्रिपल बॉंट पायाता है तो यह होगा हमारा और संद्रित्य या फिर एन्सेट्रियेटटेड्टकंपाउंट्स तो अभी आप समझें कि हाइड्रो कार्बन क्या होता है क्या होता है सेट्रियेट्ड और एक पिर दहरा दे रहा है समझ जाहिएगा hydrocarbon वे compound होते हैं जिनके अधर hydrogen और carbon श्रिफ पायाता है उसे हम hydrocarbon करते हैं जाथ कारबन का अपने ही पर्माड़ू के साथ जुडने के गुड़ को हम catination करते हैं saturated compound क्या होता है वह compound इसके अंदर स्रिफ single bond पायाता है ऐसे compound को हम unsaturated compound करते हैं